हेलो बच्चों, आप सबका स्वागत है Ravinder maths teacher YouTube channel पर। अगर आप टेंथ क्लास के स्टूडेंट्स हो और आप न्यू सेशन स्टूडेंट्स हो तो यहाँ पर मैं आपको एक गुड न्यूज़ देने आया हूँ कि फाइनली आपकी एनसीईआरटी की बुक चेंज हो गई है। 2006 में आपकी बुक चेंज हुई थी, then उसके बाद इस साल आपकी बुक चेंज हो गई है as per new syllabus new pattern के अकॉर्डिंग। Because आपको पता है कि लास्ट ईयर आपका डिलीटेड सिलेबस हुआ था तो बच्चों को काफ़ी कन्फ्यूजन हो रही थी कि कौन सा टॉपिक करना है कौन सा नहीं करना। तो उसको ध्यान में रखते हुए एनसीईआरटी वालों ने वो सारे टॉपिक रिमूव कर दिए हैं और एक नई बुक मार्केट में लॉन्च करी है जो मैं आपको इस वीडियो में दिखाने आया हूँ। फ्रंट पेज वही है जो आपका चल रहा था एनसीईआरटी बुक का, बट इसके अंदर जो आपका कंटेंट बना है वो आपका पूरा का पूरा नया सिलेबस है। अब इसमें आपको क्या-क्या पैटर्न में आपको पढ़ना है, क्या-क्या सिलेबस चेंजेस हुआ है, ये सारी डिटेल मैं आपको इस सिंगल वीडियो में बताने आया हूँ। तो इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखें because every point आपके लिए इम्पोर्टेंट है। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो। जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हो, ये आपकी एनसीईआरटी की बुक है और ये आपका फ्रंट पेज है। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर आपको बता देता हूँ कि जैसे मैंने आपको बोला कि, कि आपका जो फर्स्ट एडिशन था वो आपका 2006 में आया था, then उसके बाद बार बार रीप्रिंट हो रही थी। तो then इस साल आपका दोबारा नया एडिशन आया है और ये आपका M R P one sixty rupees है। पर अगर आप मार्केट में जाओगे तो ये आपको वन फोर्टी या वन फिफ्टी की रुपीज़ अराउंड आपको मिल जाएगी, या फिर अगर आपकी जान पहचान है तो और डिस्काउंट में भी आपको ये बुक मिल सकती है। तो यहाँ पर अगर हम फर्दर मूव करें तो ये आपका कंटेंट है जो आपको इस साल पढ़ना है। अगर मैं इस बुक को रिलेट करूँ प्रीवियस बुक से तो काफ़ी चेंजेस हो गया है, क्योंकि जो आपका सिलेबस था वो पूरा डिलीटेड हो गया है। जो आपको नहीं पढ़ना वो सारा का सारा कंटेंट आपका रिमूव हो गया है इस बुक में। इसमें आपको कोई फर्दर ऐसा टॉपिक नहीं है जो आपको नहीं करना और जो यहाँ पर मेंशन हो। तो यहाँ पर आप देख सकते हो ये आपका फर्स्ट चैप्टर रियल नंबर है, सेकंड आपका पॉलिनोमियल। पहले की बुक में आपके टोटल चैप्टर पंद्रह थे, पर अब आपके टोटल चौदह चैप्टर है, because construction आपका टोटली डिलीट कर दिया गया, इस करके वो टोटली रिमूव कर दिया गया इस कंटेंट बुक में से। तो इस साल आपको सिर्फ चौदह चैप्टर पढ़ने हैं जो आप यहाँ पर आप देख रहे हो। तो यहाँ पर मैं आपको अंदर भी दिखा देता हूँ, because अगर आपके पास पुरानी ओल्ड एडिशन बुक है तो आप उसमें कंपेयर कर सकते हो कि पहला जो टॉपिक आपका था वो था आपका यूक्लिड डिवीजन लेमा, जो आपका टॉपिक रिमूव हो गया है। तो इसलिए अब आपको सीधा डायरेक्टली फर्स्ट टॉपिक आपको स्टडी करना है, that is fundamental theorem of arithmetic. तो पहले ही आपकी 1.2 एक्सरसाइज होती थी, बट इस साल आपकी ये 1.1 एक्सरसाइज बन गई है। जैसे कि यहाँ पर आप देख रहे हो ये आपकी एक्सरसाइज 1.1 है, जो पहले होती थी 1.2, बट इस साल आपकी 1.1 बन गई है। Then उसके बाद आपकी 1.2 एक्सरसाइज है, ये आपकी पहले 1.3 एक्सरसाइज होती रही और 1.4 एक्सरसाइज आपकी डिलीटेड है। तो ये आपके सिर्फ दो एक्सरसाइज है जो आपको पहले चैप्टर में स्टडी करनी है। तो then आप आ जाओ चैप्टर नंबर 2 पॉलिनोमियल। पॉलिनोमियल में आपका पहला टॉपिक आपका ग्राफिकल है, जिसमें आपको zeros of the polynomial by using graphically आपको फाइंड आउट करने हैं।
By using graph 2.1। Then उसके बाद आपको क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल आपको स्टडी करने हैं और इसके जीरोस फाइंड आउट करने हैं। क्यूबिक पॉलिनोमियल आपका डिलीटेड हो गया, इस करके वो आपका रिमूव्ड है, तो इसलिए सिर्फ इस चैप्टर में आपको सिर्फ दो एक्सरसाइज स्टडी करनी है। Chapter number 3 pair of linear equation in two variable, इसमें भी आपकी काफ़ी एक्सरसाइज डिलीटेड कर दी गई हैं। आपकी फर्स्ट एक्सरसाइज आपकी यहाँ पर रिमूव्ड है। अगर मैं इसमें कंपेयर करूँ प्रीवियस एडिशन बुक से तो यहाँ पर आपकी जो 3.2 एक्सरसाइज थी वो आपकी 3.1 बन गई है। देन उसके बाद आपका पहला टॉपिक है सब्स्टिट्यूशन मेथड, जो आपको सिखाया जाएगा टू फाइंड द और to solve the linear equation, कैसे हम उसे सॉल्व कर सकते हैं। तो देन उसके बाद आपका नेक्स्ट मेथड है एलिमिनेशन मेथड। देन उसके बाद उसके बिहाफ में वर्ड प्रॉब्लम, जो आपका रिडक्शन मेथड और क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड था वो आपका डिलीटेड है, तो इसलिए वो आपको स्टडी इस साल नहीं करना। देन ये आपका चैप्टर खत्म हो जाएगा। देन आपका क्वाड्रेटिक इक्वेशन, क्वाड्रेटिक इक्वेशन में भी आपका एक टॉपिक आपका बिल्कुल पूरा रिमूव कर दिया गया है। क्वाड्रेटिक फॉर्मूला और उसके बेस पे जो आपकी वर्ड प्रॉब्लम थी वो आपकी बिल्कुल रिमूव कर दी गई है। तो यहाँ पर आपको सिर्फ 3 एक्सरसाइज करनी है और देन आपका ये चैप्टर ख़त्म हो जाएगा। अर्थमेटिक प्रोग्रेशन में आपका कोई चीज़ डिलीट नहीं हुई है, जो आपके लास्ट ईयर थी वही आपको इस साल आपको स्टडी करना है। तो ये एक ऐसा चैप्टर है जिसमें आपका कोई पार्ट डिलीट नहीं हुआ है। देन उसके बाद आपको चैप्टर नंबर 6, चैप्टर नंबर 6 में आपकी सिर्फ दो थ्योरम है, आपका बीपीटी और कन्वर्स बीपीटी, बाकी आपका पाइथागोरस थ्योरम और ratio of area of related similar triangle वो आपका सब डिलीटेड है। तो इस साल आपको सिर्फ 3 एक्सरसाइज करनी है, तो ये आपके लिए काफ़ी गुड न्यूज़ है, बिकॉज यहाँ पर आपको इस साल ज़्यादा बर्डन नहीं दिया जा रहा। ये आपका काफ़ी स्मॉल सिलेबस है जो आप इजीली सॉल्व कर लोगे। चैप्टर नंबर 7 कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री, इसमें भी आपके सिर्फ दो एक्सरसाइज है, बिकॉज इसमें आपका एक टॉपिक डिलीटेड कर दिया गया है, area of triangle find out करने बाय यूजिंग कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री, तो इसलिए वो आपका टॉपिक डिलीटेड है। तो इस साल आपको सिर्फ 7.1 एंड 7.2 स्टडी करनी है। इसकी ऑप्शनल एक्सरसाइज भी रिमूव कर दी गई है। देन उसके बाद चैप्टर नंबर 8 जो आपके लिए नया है इस साल, introduction to trigonometry. Introduction to trigonometry में आपके सिर्फ 3 एक्सरसाइज है, 8.1, 8.2 और 8.3। जो आपकी लास्ट एडिशन में 8.4 एक्सरसाइज होती थी वो आपकी अब 8.3 बन दी गई है। जो आपका कॉम्प्लीमेंट्री एंगल वाला टॉपिक था वो आपका रिमूव हो गया है, तो ये भी आपके लिए काफ़ी गुड न्यूज़ है। तो number 9 some application of trigonometry, इसमें आपका कोई टॉपिक डिलीटेड नहीं है और इसमें सिर्फ एक ही एक्सरसाइज है जो आपको स्टडी करनी है। Then chapter number circle, circle में आपकी दो एक्सरसाइज है, 10.1 एंड 10.2, इसमें आपका कोई टॉपिक डिलीटेड नहीं है। Chapter number 11 area related to circle, इसमें आपको टोटली पूरा चैप्टर आपका फॉर्मूला बेस्ड है। 11.1 एक्सरसाइज है। पहले इस चैप्टर में 3 एक्सरसाइज होती थी, बट इस साल आपको सिर्फ एक ही एक्सरसाइज स्टडी करनी है और उसमें कुछ फॉर्मूलेज आपको याद रखने हैं और उसके बेसिस पे आपको एक्सरसाइज कराई जाएगी। देन उसके बाद सरफेस एरिया एंड वॉल्यूम, ये आपका पूरा 9 क्लास से रिलेटेड है चैप्टर, जिसमें आपने volume of cone, volume of क्यूबॉइड के फॉर्मूले लर्न करे थे, उन्हीं को यहाँ पर आपने यूज़ करने हैं। तो exercise 12.1, combination of solid 12.2, only सिर्फ दो एक्सरसाइज आपको करनी है। बट अगर हम लास्ट एडिशन बुक से अगर कंपेयर करें तो पहले चार एक्सरसाइज होती थी, बट इस साल आपको सिर्फ दो एक्सरसाइज करनी है। चैप्टर नंबर 13 स्टैट्स, इसमें आपको मीन मीडियन मोड करना है और आपका लास्ट एक्सरसाइज आपकी डिलीटेड हो गई है, ओजाइव वो आपका डिलीटेड था टॉपिक, इस करके यहाँ पर आपको सिर्फ तीन एक्सरसाइज इस साल आपको स्टडी करनी है। Then chapter number 14 probability, probability में भी आपकी एक एक्सरसाइज रिमूव कर दी गई है जो ऑप्शनल एक्सरसाइज, इसमें आपको सिर्फ एक ही एक्सरसाइज स्टडी करनी है। बाकी एट the end आपको हर एक एक्सरसाइज के आपको आंसर दे रखे हैं जो आप टैली कर सकोगे। तो ये काफ़ी चेंजेस हो गया है इस साल आपके लिए, तो ये आपके लिए काफ़ी बेनिफिशियल है because syllabus कम है और आपका पूरा साल अभी है, तो आप स्टार्टिंग से ही लग जाओ जिससे आप फटाफट NCERT बुक को कंप्लीट करें विद एग्जांपल, then उसके बाद मूव आउट करें अपनी रेफरेंस बुक पे, जिससे आप अपने बोर्ड एग्जाम में काफ़ी अच्छा स्कोर कर सको। ये मत समझो कि सिलेबस कम है तो पेपर इजी आएगा, पेपर पता नहीं अभी कुछ कैसा भी हो सकता है, पर अभी हमारा फोकस है कि हम जल्द से जल्द अपनी बुक को कंप्लीट करें। तो यहाँ पर मैं आपको इस बुक की इन्फॉर्मेशन देने आया था। तो अगर आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, और अगर आप करना चाहते हो RD Sharma solution तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करके जरूर रखें, क्योंकि हम डेली वीडियो अपलोड कर रहे हैं जिनकी नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और मिलते हैं जल्द आपको नेक्स्ट वीडियो में।